अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। अच्छा जी, अभी सुबह साढ़े दस बजे का टाइम है और मैं इस टाइम पे सफाई कर रही थी। वैसे तो ऑलमोस्ट मैं डेली ही तकरीबन सुबह नौ बजे तक मेरी सारी घर की सफाई कंप्लीट हो जाती है, लेकिन आज मेरी हेल्पर जो है वो बताए बगैर उसने छुट्टी कर ली थी। अक्सर ऐसा होता है कि कभी उसको छुट्टी करनी हो तो मुझे पहले से बता के जाती है, या मुझे पता होता है कि आज उसने नहीं आना तो मैं सुबह सुबह सारी सफाई जो है वो कंप्लीट कर लेती हूँ। तो मैं बस उसी के इंतज़ार में ना इतनी देर में ऐसे ही फजूल बैठी रही। मैं सारी चीज़ें वगैरह समेट दी, डस्टिंग वगैरह सारी मैंने कर ली और मुझे पहले से पता होता तो मैं सुबह सफाई भी कर लेती। मैंने जैसे ही फ़ोन किया तो फिर उन्होंने मुझे बताया कि वो कहीं गई हुई हैं किसी ज़रूरी काम से, तो आज वो छुट्टी पे आज वो नहीं आ सकती। खैर मैंने फिर जो है ना फटाफट जो झाड़ू पकड़ ली और मैंने कहा जल्दी से सफाई कर लेती हूँ। और मेरा सालन पहले ही लेट हो रहा था क्योंकि मैं सुबह सुबह सालन भी बना के रख देती हूँ बच्चों के आने से पहले। आज बच्चों का लास्ट पेपर था, चलें ये टेंशन भी ख़त्म हुई कि बच्चों बच्चे जो है ना वो पेपरों से फ़ारिग हो चुके थे। तो आम रूटीन में बच्चे जो है ना तकरीबन डेढ़ से पौने दो बजे के बीच में घर आते हैं और पेपरों के दोनों में साढ़े ग्यारह पौने बारह बजे तक घर आ जाते हैं, कभी साढ़े ग्यारह पौने बारह मतलब इस टाइम पे घर आ जाते हैं। तो उनके आने से पहले मेरी कोशिश होती है कि मैं ना खाना वगैरह बिल्कुल तैयार रखूँ। वो आके खाना वगैरह खा के तो फ़ौरन अपनी पढ़ाई वगैरह शुरू कर देते थे। लेकिन बस आज मेरा सालन जो है ना वो थोड़ा सा लेट हो जाएगा। खैर कोई बात नहीं, कभी कभी हो जाता है ऐसा। आज वैसे भी बच्चों का लास्ट पेपर है तो वापस आके तो पढ़ाई की इतनी ज़्यादा टेंशन नहीं होगी कि नेक्स्ट पेपर की तैयारी करनी होगी। अच्छा जी, यहाँ पे सफाई मुझे तकरीबन एक घंटा लगा था, मैंने सारी सफाई वगैरह अच्छे से कर ली थी, पोछे वगैरह भी लगा दिए थे और <clears throat> घर जो है मैंने बिल्कुल नीट कर दिया था। और अब मैं जाऊँगी किचन में। किचन में जो है वो आ, सबसे पहले मुझे चटनी बना के रखनी थी क्योंकि मैं एक वीक की चटनी बना के रखती थी, मेरी ख़त्म हो चुकी थी। सबसे पहले मैंने चटनी बनाई है, मैं धनिया पुदीना और थोड़ा सा एक गट्ठी लहसुन और थोड़ी सी अदरक, ये सब इन सारी चीज़ों को मिला के ना तो मैं इनकी चटनी बना के रख देती हूँ। मैं बहुत शौक़ से खाती हूँ तो मैं एक वीक की ना इकट्ठी बना के रख देती हूँ। मैंने वो चटनी बनाई है और लेमन आए थे सब्ज़ी में, इनको मैंने निकाल के डब्बे में डाल के रख दी है। इस तरह से डब्बे में डाल के लेमन रखें ना तो काफ़ी अर्सा चल जाता है, आपके ख़राब नहीं होते। तो वैसे अगर शॉपर में पड़े रहना या सब्ज़ी वाले खाने में आप वैसे ही रख दो तो लीमू जो है वो जल्दी ख़राब हो जाते हैं। तो इस तरीके से आप डब्बे में अगर इनको बंद करके रखते हैं ना तो फिर ये जल्दी ख़राब नहीं होते। पूरा महीना भी पड़े रहें तो ये आराम से पड़े रहते हैं। तो साथ में मेरी आदत है मैं Fridge जो है वो डेली से ऑर्गेनाइज़ करती हूँ, उस पर डेली से कपड़ा मार देती हूँ। तो मुझे डीप क्लीनिंग की ऐसा इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि मैं डेली की डेली इसको साफ़ कर देती हूँ।
ज़्यादातर Fridge की डीप cleaning मैं तब करती हूँ जब फ्रीज़र में बहुत ज़्यादा बर्फ़ हो जाती है ना, तो फिर मुझे मजबूरी है कि उसको बर्फ़ को साफ़ करने के लिए फिर मैं Fridge बंद करती हूँ और फिर सारी चीज़ें बाहर निकाल के अच्छे से इसकी डीप cleaning कर देती हूँ। तो वो मैं मंथ में सिर्फ़ एक दफ़ा ही करती हूँ, अदरवाइज़ डेली बेसिस पे मैं Fridge को सारी चीज़ें चेक करती हूँ, कोई ख़राब होने वाली तो नहीं है या कोई इस तरह की चीज़ पड़ी है तो मैं उसको निकाल देती हूँ। सालन चेक कर लेती हूँ, किसी बड़े बर्तन में सालन पड़ा है और सालन थोड़ा है तो मैं उसको छोटे बाउल में शिफ्ट कर देती हूँ। तो इस तरीके से मैं डेली चेक करती रहती हूँ। सालन आज मैं बना रही थी पालक गोश्त, मैंने ले लिया था तकरीबन बीफ आधा किलो और डेढ़ किलो पालक थी। पालक को मैंने कट कर दिया था सुबह सुबह ही और उसको मैंने उबलने के लिए रख दिया था। तो जब तक पालक बॉयल होती है साथ में मैंने गोश्त को भी वेट लगा दिया था, गोश्त भी मेरा गल चुका था। तो बस जो है यहाँ पे मैं सारे स्पाइसेस डाल के इसको अच्छे से भून लूँगी और पालक मेरी ऑलरेडी बॉयल हो चुकी है। तो बस पालक ऐड करके जल्दी से सालन मेरा माशाल्लाह से जल्दी, मुझे टेंशन हो रही थी कि आज मेरा सालन लेट हो गया, लेकिन शुक्र अल्लाह का कि सालन जो है वो मेरा टाइम पे पक गया था। सबसे बड़ी टेंशन होती है सालन की ना कि मेरी कोशिश होती है कि सुबह उठती हूँ तो चीज़ें वगैरह समेटती हूँ, उसके बाद फिर मेरी कोशिश होती है कि मैंने जो भी सालन पकाना है वो मैं टाइम से पका के रख दूँगी, क्योंकि फिर टेंशन नहीं होती कि मेरा। और सालन ये होता है कि हमारा जो मैंने दिन को सालन बनाया होता है ना, वो हम रात में भी वही सालन खाते हैं। और सुबह हम लोग नाश्ते में सालन बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करते। नाश्ते में हमारे बस चाय, अंडे और पराठे होते हैं। सालन कभी हो जो मेरा कभी दिल करे तो मैं खा लेती हूँ, अदरवाइज़ बाकी घर का और कोई फ़र्द जो है ना वो सालन सुबह के टाइम पे नहीं खाता। और सालन हम लोग ना बहुत थोड़ा थोड़ा खाते हैं, मतलब कुछ लोग, मैं मेरी अपनी फैमिली में मेरी अपनी छोटी सिस्टर है, उनकी फैमिली है, तो वो लोग माशाल्लाह से सालन बहुत ज़्यादा ज़्यादा खाते हैं, सब उनके बच्चे भी, वो खुद बड़े छोटे, मतलब सब ज़्यादा ज़्यादा सालन खाते हैं। लेकिन हमारे घर में मैं ख़ुद बहुत थोड़ा सालन खाती हूँ, मेरे हस्बैंड, मेरे बच्चे सब थोड़ा थोड़ा सालन खाते हैं। तो मेरी कोशिश होती है कि थोड़े से थोड़ा सालन बनाऊँ क्योंकि जो है ना वेस्ट ना हो। और फिर भी जो है ना हमारा सालन एक पूरा दिन चलता है, दूसरे दिन के लिए भी हमारा बच जाता है, तो मैं अक्सर उसको दूसरे दिन भी इस्तेमाल कर लेती हूँ। या मैं अक्सर ऐसा सालन जो सबकी पसंद का अगर सालन पकता है ना तो मैं उसको सेव भी कर देती हूँ, दो तीन दिन के बाद मैं उसको दोबारा से इस्तेमाल कर लेती हूँ। अच्छा जी, शुक्र अल्लाह का सालन तो मेरा बहुत जल्दी बन गया। अच्छा, पालक मैं जब भी बनाती हूँ ना तो मैं उसको बहुत ज़्यादा बॉयल नहीं करती, मैं उसकी कटिंग ही बहुत ज़्यादा बारीक करती हूँ। मैंने बिल्कुल बारीक मैंने इसको कट किया पालक को और सिर्फ़ और सिर्फ थोड़े से पानी में दो से तीन मिनट के लिए मैंने इसको बॉयल किया। इस तरीके से ना आप बारीक काट के और सिर्फ थोड़ा सा दो से तीन मिनट ही बॉयल करें ना तो आपकी पालक का कलर नहीं चेंज होता, वो हरा ही रहता है। अगर आप ज़्यादा बॉयल कर देते हो ना तो पालक का कलर अजीब सा हो जाता है, थोड़ा ब्लैक शेड्स में ना आना शुरू हो जाता है। पालक का पानी बिल्कुल ड्राई करके इसको अच्छे से भून लूँगी और सालन मेरा रेडी हो जाएगा। और रोटी जो है मैं तब बनाऊँगी जब बच्चे आ जाएंगे।
अच्छा जी, ये था हमारा आज का छोटा सा व्लॉग। I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करते जाएं और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन लाजमी क्लिक कर दें ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलता रहे। तो मिलते हैं कल एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मुझे अपनी दुआओं में लाजमी याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।